Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग एग्रीकल्चर का टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं और पेपर टू में ऑलरेडी हम लोगों ने कई सारे टॉपिक्स देख लिए हैं जिसमें कि एग्रीकल्चर एक बड़ा सेक्शन बचा हुआ है। इसके अलावा हमारा population geography, cultural geography, settlement geography और फिर रीजनल डेवलपमेंट, ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमारे अभी फ़िलहाल रह गए हैं जिनको कि हम लोग आगे फटाफट देखने की कोशिश करेंगे। पैरेलली आपकी फिजिकल geography भी चल ही रही है जहाँ पर जियोमॉर्फोलॉजी डिस्कशन हो रही है। तो फिलहाल में दोनों ही टॉपिक्स को हम लोग पैरेलली रन करेंगे, दोनों ही टॉपिक्स को लेकर के चलेंगे ताकि आपका पूरा सिलेबस फिफ्थ ऑफ नवंबर तक ख़त्म हो जाए। We are trying to complete it by fifth of November ताकि आपकी आगे जो भी चीज़ें हैं रिवीजन करने में आसानी हो जाए और जो एडवांस लेवल geography करना चाहते हैं और फिर वो बाद में आगे भी कर सकें। फटाफट शुरू करते हैं एग्रीकल्चर का topic. Let us start, let us complete and let us crack. But before that, these are our contact details and these are available courses on YouTube. These are study courses where, uh, you can, uh, subscribe for test series, study material and advanced geography courses जो कि फिफ्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो रही है। अधिक जानकारी के लिए आप ईमेल कर सकते हैं recognition at gmail dot com पे। यहाँ पर आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। फटाफट अगर हम लोग शुरू किया जाए कि हमारा टॉपिक क्या है एग्रीकल्चर के लिए, ये यहाँ पर जियोमॉर्फोलॉजी टाइप हो गया है तो please ignore this. This is actually agriculture. इस एग्रीकल्चर में अगर यहाँ पर हम सिस्टम देखा जाए कि क्या-क्या हमारे पास टॉपिक्स हैं जो कि सिलेबस में है। सबसे पहले हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर ओरिएंटेड है। इंफ्रास्ट्रक्चर में हमें इरिगेशन के बारे में, सीड के बारे में, फर्टिलाइजर्स एंड पावर के बारे में पता करना होता है। दो चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ कि हमने अभी तक पेपर वन में जो कुछ भी पढ़ा हुआ है कैसे उसे अप्लाई करना है। यहाँ पर कुछ इकोनॉमिक्स geography की यहाँ पर हम लोग थ्योरीज यूज़ करेंगे, इकोनॉमिक geography की थ्योरीज, जैसे कि ऑलरेडी आप लोग जानते ही हैं कि विटलसे की थ्योरी हो गई, वॉन थ्यूनन की थ्योरी हो गई, ये दोनों ऑलरेडी आप लोग पढ़ चुके हैं, वॉन थ्यूनन एंड विटलसे, ठीक है। इनकी थ्योरी को हम लोग यूज़ कर रहे होंगे यहाँ पर, और साथ ही साथ में कुछ यहाँ पर जनरल इन्फॉर्मेशन जो हमें चाहिए होती हैं, प्लस हमें डेटा चाहिए होता है, और साथ ही साथ में कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स जो कि गवर्नमेंट ने लिए होते हैं रिसेंट पास्ट में। तो यही हमारा पूरा का पूरा टॉपिक होता है जो कि पेपर टू को कंप्लीट कर देता है। जनरली एस्पिरेंट्स केवल और केवल इसी पार्ट पे फोकस करते हैं और जो पेपर वन का पार्ट होता है या फिर जो लिटरेचर या फिर मेन प्योर geography पार्ट होती है वो इग्नोर कर देते हैं, and that is why ending up in getting very low marks in the geography.
This thing you have to care it, जहाँ पर आपका जो कोई भी पार्ट है वो छूटे ना। इसके अलावा अगर हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखें तो हमारे कुछ इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स होते हैं like land holding, land tenure and land reforms. ये टॉपिक हमें देखने होंगे। Cropping Pattern देखना होगा। यहाँ से हमारे थोड़े से प्रैक्टिकल एस्पेक्ट शुरू होते हैं, यहाँ से हमारा काफ़ी प्रैक्टिकल एस्पेक्ट स्टार्ट हो जाएगा जिसको कि हम लोग देखेंगे। इसके अलावा agriculture productivity, agriculture intensity, crop combination, land capability, agro forestry and social forestry. फिर हमारे कुछ मिशंस आ जाएंगे जैसे कि ग्रीन रिवोल्यूशन हो गया, इसका सोशियो इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या रहा है, ड्राई लैंड फार्मिंग के बारे में, फिर poultry resource, white revolution, blue revolution, poultry, काफ़ी कुछ है हमारे पास चीज़ें डिस्कस करने को। फिर हम लोग आ जाएंगे एग्रीकल्चरल रीजनलाइजेशन को लेकर के। अभी तक हम लोगों ने केवल और केवल एग्रीकल्चरल रीजनलाइजेशन के नाम पे विटलसे को जाना है। यहाँ पर हम लोग कुछ और भी क्लासिफिकेशन देखेंगे जैसे कि आर एल सिंह की क्लासिफिकेशन और ऑल that. कुछ और भी देखेंगे हम लोग जो इंडियन पर्सपेक्टिव के हिसाब से रहेगी, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। Anyway you have to और स्टडी ऑल this, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको ये सारी चीज़ें यूज़ करनी पड़ेंगी। लास्टली हम लोग देखेंगे एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स क्या होता है, कितने टाइप का होता है एंड कैसे हम इसे डिवाइड करते हैं। ये सारे ही टॉपिक अगर आप देखेंगे तो all the topics are kind of independent topics. हालांकि जो होता है इसको इंटररिलेट कर दिया जा सकता है, लेकिन ये एक तरीके की इंडिपेंडेंट टॉपिक्स हैं। यहाँ पर कुछ वीडियोस जो पुराने सेशन की हैं उनको भी इंक्लूड किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एज सच कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया है। More or less things are same, data are same. तो इस वजह से पुराने भी टॉपिक्स को यहाँ पर, जो पुराने लास्ट ईयर के सेशन के जो भी वीडियो लेक्चर्स हैं उनको भी यहाँ पर इंक्लूड किया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में we are going to discuss Cropping Pattern. Cropping Pattern को हम लोग देखेंगे, जो भी चीज़ें हैं, और उसके बाद से लाइव स्टॉक और जितने भी ग्रीन रिवोल्यूशन ऑल से ये जितने भी स्टैटिक टॉपिक्स हैं उनको हम लोग देख लेंगे। फिर उसके बाद से हम लोग जो भी बचे हुए टॉपिक्स हैं उनको फटाफट डिस्कस कर लेंगे। तो अब हम लोग शुरू करने वाले हैं Cropping Pattern. स्टार्ट करते हैं Cropping Pattern.
है। अब जरा Cropping Pattern की अगर हम लोग बात करें तो हमारे यहाँ Cropping Pattern जो चलती है वो दो तरीके की होती है। एक होती है मोनोक्रॉपिंग, मोनोक्रॉपिंग और एक दूसरी होती है multiple cropping, multiple cropping, multiple cropping. Monocropping और मल्टीपल क्रॉपिंग। मोनोक्रॉपिंग का मतलब होता है सिंगल क्रॉप, एक क्रॉप आप बोएंगे, एक फसल बोएंगे सिंगल फील्ड पे, एक ही फील्ड पे, और सिंगल ईयर, एक पूरे साल, एक पूरे साल एक क्रॉप एक तरह की ही फील्ड में। तो ये चीज़ है मोनोक्रॉपिंग। जनरली जैसे ये वीट वगैरह कर लेते हैं, वीट वगैरह भी कर लेते हैं, हालांकि ये पूरा एक सिंगल ईयर नहीं होती है, ये सिंगल सीजन होती है, सिंगल सीजन होती है। वीट हो गया या फिर राइस हो गई या फिर आपकी गन्ना हो गया, शुगर केन हो गया, ये सारे जो है एक तरीके से मोनोक्रॉपिंग या मोनोकल्चर कहे जाते हैं। अच्छा, मल्टीपल क्रॉपिंग की बात करें तो मल्टीपल क्रॉपिंग में बहुत तरीके की आ, मतलब एक तरीके से क्रॉपिंग हो जाती है। एक होती है उसमें से इंटर क्रॉपिंग, जरा हम लोग देख लेते हैं क्या क्या होती है। एक होती है इंटर क्रॉपिंग, एक होती है इंटर क्रॉपिंग, एक दूसरी होती है उसको बोलते हैं हम लोग mixed cropping, mixed cropping, mixed cropping. इसके अलावा होती है एक रिले क्रॉपिंग, रिले क्रॉपिंग, ठीक है। मेनली यही होती हैं इतनी, और भी तरह तरह के होती हैं, लेकिन मेनली हमें यही तीन पढ़ने हैं। अब देखिए जरा हम लोग बात करें अगर इंटर क्रॉपिंग की, इंटर क्रॉपिंग का मतलब ये होता है, मान लीजिए ये आपकी ज़मीन है, फील्ड है, ये आपने गेहूं लगाया, वीट लगाया, मान लीजिए वीट लगाया, जनरली वीट को सरसों के साथ, मस्टर्ड के साथ जो है बोया जाता है। अब जैसे मान लीजिए वीट लगाया, ये वीट लगाया, वीट लगाया, वीट लगाया। अब इस इलाके में बचे हुए जो इलाके हैं, ये इलाके में आपने सरसों लगा दिया, सरसों लगा दिया, सरसों लगा दिया। तो इस तरीके से आपने इंटर क्रॉपिंग की, एक ही फील्ड में दो या दो से अधिक तरीके की आपने क्रॉपिंग कर दी। जनरली ये क्या होती है, सेम सीजन वाली होती हैं, because same, आप ये बताइए सेम रहेगा तभी ना यहाँ पे चल पाएगा। तो सिंपल सी बात है, सेम सीजन वाली फसल होगी तभी जाकर के ये काम कर पाएगी। इंटरक्रॉपिंग में जनरली ऐसा कोशिश की जाती है कि जो क्रॉप रहे वो क्रॉप ऐसी रहे जो आपकी फील्ड की फर्टिलिटी को भी, फील्ड की जो मतलब जो सॉइल है, जो सॉइल है उसकी जो फर्टिलिटी है उसको भी बना के रखे रहे। तो इसी वजह से इंटरक्रॉपिंग में जनरली क्या करते हैं, एक जो भी आप फसल उगा रहे होते हैं और एक लगा देते हैं लेग्यूमिनस, लेग्यूमिनस। अब ये लेग्यूमिनस क्या करता है, नाइट्रोजन को फिक्स करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। इससे क्या होती है, जो आपकी सॉइल में एन पी के रेशियो चाहिए होता है ये मेंटेन रहता है। अब इससे क्या होता है, ज़्यादा आपको फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड ये सब नहीं डालना पड़ता है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें मिक्स्ड फार्मिंग की, अच्छा ये जो इंटरक्रॉपिंग है ये तो पता चल ही रहा है, जहाँ जहाँ आपके एलुवियल सॉइल हो गई, एलुवियल, सैंडी, तो इस तरह की जो जो सॉइल होंगी वहाँ वहाँ पे लोमी सॉइल, जहाँ जहाँ पे इस तरीके की सॉइल हो जाएंगी वहाँ वहाँ पे होंगी।
इसके लिए खास बात यह रहेगी क्या, इरिगेशन, सिंचाई की व्यवस्था बहुत ही बेहतरीन होगी, तभी आकर के ना हर तरीके की आप करा पाएंगे। मिक्स्ड क्रॉपिंग जनरली फॉलो की जाती है ड्राई लैंड एरियाज में, ड्राई लैंड एरियाज। अब यहाँ पर भी दो या दो से अधिक तरीके की क्रॉप बोई जाती है, दो या दो से अधिक तरीके की क्रॉप बोई जाती है, लेकिन यहाँ पे क्रॉप बोने का मतलब कॉमर्शियलाइजेशन या पैसा कमाना नहीं है। यहाँ पे होती है पूरी की पूरी सबसिस्टेंस, पूरी की पूरी सबसिस्टेंस। अब इस सबसिस्टेंस में भी ये दो या दो से अधिक फसल इसीलिए सिर्फ बोते हैं कि मान लीजिए इन केस एक फसल फेल कर जाए, कोई एक फसल फेल कर जाए, तो बचे हुए जो फसल हैं कम से कम उनसे हमारा रोजी रोटी चल जाए। तो इस वजह से जो ये मिक्स्ड फार्मिंग होती है वो जनरली की जाती है ड्राई लैंड एरियाज में, ड्राई फार्मिंग। हम लोग इस चीज़ को ऑलरेडी लास्ट क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। अब देखिए एक होती है रिले क्रॉपिंग। रिले क्रॉपिंग का फंडा ये होता है कि मान लीजिए ये है आपकी फील्ड, ये है मान लीजिए ज़मीन, ये मैंने लगाया एक कोई फसल, एक मैंने फसल एक जगह पे लगाया, दूसरी फसल मैंने दूसरी जगह लगाई, दूसरी जगह लगाई मैंने, ठीक है। अब मैं कोशिश ये करूंगा कि जब ये फसल ए है, ये मैं जब तक इसका हार्वेस्ट पीरियड आए, मतलब जब तक ये फसल पक करके तैयार हो जाए, ये मैं बस फसल बी बो दूंगा, फसल बी बो दूंगा। अब ये क्या होगा, कभी भी ये फील्ड जो है वो खाली नहीं रहेगी। जब ये कटने वाला रहेगा तब ये पैदा हो रहा होगा, जब ये कटने वाला हो रहा होगा तो ये पैदा हो रहा होगा। तो कंटिन्यूअसली मैं हर एक क्रॉप को, मतलब हर एक फील्ड के हर एक पार्ट को अच्छे से यूज कर लूंगा। And this will be intensive cultivation, intensive cultivation, intensive cultivation रहेगा ये। बहुत ही ज़्यादा इंटेंस तरीके से आप जो है इस फसल को यूज़ कर पा रहे होंगे। तो ये था हमारा, अ, total cropping pattern, cropping pattern, ठीक है। अब जरा देख लेते हैं हम लोग फार्मिंग कितने तरीके से होती है। फार्मिंग, अगर हम लोग बात करें फार्मिंग की, फार्मिंग तो फार्मिंग में आप लोग को पता ही है, एक होती है आपकी सबसिस्टेंस। सबसिस्टेंस, सबसिस्टेंस में क्या होती है, खाया पिया पचाया, यहाँ पर भी कोई भी कमर्शियलाइजेशन का काम नहीं होता है, नहीं होता है। बस क्या किया आपने, खाया पिया और पचाया, ठीक है। बट this is not, ये जो है वो सस्टेनेबल नहीं होती है, सस्टेनेबल नहीं होती है, not sustainable, लेकिन अगर वही हम लोग बात करें कॉमर्शियल की, कॉमर्शियल, कॉमर्शियल में क्या करते हैं, फोकस किसकी तरफ रहता है, इंटेंस, इंटेंस कल्टीवेशन, क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, पैसा कमाने के लिए काम कर रहे हैं, मेनली आप किसके लिए काम कर रहे हैं, रिवेन्यू के जनरेशन के लिए। तो इस वजह से क्या कोशिश की जाती है, एरिया जो हो बड़ा हो, लार्ज एरिया हो, मैकेनाइजेशन अच्छा खासा मैकेनाइजेशन हो, अच्छा खासा मैकेनाइजेशन हो जाए कि आपकी जो छोटी मोटी जो इनपुट आने वाली है उससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन हाँ, कोशिश यही रहती है कि जो आउटपुट आएगा, जो आउटपुट आएगा that should be maximum, वो जो होना चाहिए वो पूरी तरीके से मैक्सिमम रहे। ये होती है कॉमर्शियल फार्मिंग। एक लास्ट आती है आपकी, एक लास्ट आती है मिक्स्ड फार्मिंग। मिक्स्ड फार्मिंग, अब ये मिक्स्ड फार्मिंग क्या होती है, यहाँ पर आप फार्मिंग भी कर रहे होते हैं, मतलब जो भी आप फार्म वगैरह लगा रहे होते हैं, साथ में आप एनिमल हस्बेंड्री भी कर रहे होते हैं, एनिमल हस्बेंड्री पशुपालन भी कर रहे होते हैं, हस्बेंड्री पशुपालन भी कर रहे होते हैं। कोशिश ये की जाती है जो रिवेन्यू आए वो मोर देन 10% आए बट लेस देन 45%। ये मतलब क्राइटेरिया बनाया गया है कि 10% रिवेन्यू मतलब 10% से ज़्यादा रिवेन्यू आना चाहिए, 45% या उससे कम जो है रहना चाहिए। ये जो चीज़ 45% से ज़्यादा रहेगी वो क्या किसकी रहेगी, फार्मिंग की, क्योंकि आप मैक्सिमम जो फोकस कर रहे हैं वो कोशिश कर रहे हैं कृषि की ओर। किसकी ओर, कृषि की ओर। तो ये थी आपकी मिक्स्ड फार्मिंग, फार्मिंग के तरीके, ठीक है। और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में, सस्टेनेबल, सस्टेनेबल डेवलपमेंट या सस्टेनेबल फार्मिंग, तो ये हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है, ये ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है। अब जरा हम लोग आते हैं वापस से अपने commercial, commercial in the sense की क्रॉपिंग पे। तो क्रॉपिंग के बारे में अगर हम लोग बात करें तो क्रॉपिंग सीजन की अगर बात करें, अगर क्रॉपिंग सीजन की बात करें तो कितने तरीके के सीजन होते हैं, तीन तरीके के, है ना। क्या क्या, रबी, खरीफ एंड जायद, एंड जायद। रबी क्या होती है, जैसे आपका मंथ शुरू होता है जनवरी से और ख़त्म होता है सितंबर और दिसंबर। अब जो फसल नवंबर से स्टार्ट हो करके, नवंबर से स्टार्ट हो करके और जनवरी टू लेकर के मार्च तक जाए, this will be, ये जो आपका फसल है, ये जो आपकी फसल है, ये हो जाएगी राबी। अब राबी की फसल में क्या हो रहा है, तो आपकी जो ये रबी की फसल है वो एक तरीके से हम लोग ये देख रहे हैं कि नवंबर दिसंबर से स्टार्ट हो रही है और ख़त्म हो रही है मार्च के टाइम में। यहाँ से आप एक, अगर मैं क्लाइमेट का अंदाज़ा आपको बोलूँ लगाने को तो क्या बोलेंगे, रेनफॉल कब चाहिए इसको, स्टार्ट में चाहिए, बिल्कुल स्टार्ट में, यही है ना वेस्टर्न डिस्टर्बेंस वाला, तो स्टार्ट में चाहिए। और कैसी चाहिए, शावरिंग चाहिए, शावरिंग चाहिए, ज़्यादा हैवी बारिश नहीं चाहिए। लेकिन जब ये आपकी हार्वेस्ट पीरियड आए, जब हार्वेस्ट पीरियड, जब कटाई का टाइम आए, तो कैसा मौसम चाहिए, हल्का सा वार्म, हल्का सा वार्म, और बारिश जो है वो बिल्कुल भी नो रेनफॉल, बारिश नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज ख़राब हो जाएगा। इसलिए कहते हैं ना कि जो आपका वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जितना लेट होगा उसके कारण से हमारी फसल जो है उतनी ही ख़राब होती जाती है, ख़राब होती जाती है, क्योंकि जो आपकी फसल खड़ी है वो पिट जाती है और वो टूट जाती है, ख़राब हो जाती है। तो ये जो है प्रॉब्लम है रबी की क्रॉप के साथ, ये थी रबी की क्रॉप। अगर हम लोग बात करें वही मार्च से आगे या फिर अप्रैल से आगे, अप्रैल टू लेकर के वही आपके जुलाई से अगस्त तक, जुलाई अगस्त तक, ये जो सीज़न होता है ये होती है जायद की, जायद की। अब ये बताइए यहाँ पे बारिश कैसी है, घनघोर, बेहतरीन बारिश, बेहतरीन बारिश। तो ये जो आपकी बेहतरीन बारिश है ये कहीं ना कहीं ऐसे फसलों को जन्म देती है जिसकी रिक्वायरमेंट पानी की बहुत ज़्यादा है। जैसे ककड़ी खाते हैं या फिर खीरा खाते हैं, ये सारा कुछ इसी मौसम में आता है। या फिर आपकी जितने भी आप क्रॉप देखते हैं या जितने भी आप फ्रूट देखते हैं और जिसमें पानी भरा होता है, जैसे वाटरमेलन, वाटरमेलन पानी भरा होता है, तो बस सब के सब इसी एरिया में होते हैं। अच्छा, अगर मैं बात करूं इसकी रबी के लिए सॉइल कैसी चाहिए, आपकी सॉइल एलुवियल काम बनेगा, बिल्कुल बनेगा, लोमी बिल्कुल बनेगा, सैंडी बिल्कुल बनेगा, लेकिन क्या चाहिए आपको, हल्की हल्की इरिगेशन मैनेजमेंट, इरिगेशन मैनेजमेंट रहेगा, आप बेहतरीन तरीके से काम कर ले जाएंगे। यहाँ पे आपको कैसा चाहिए होगा, जो आपकी सॉइल रहे वो जनरली रहे रिवर बेसिन की, रिवर बेसिन की। क्यों? क्योंकि जो पानी चाहिए, जो वाटर चाहिए वो आपको खूब चाहिए, बहुत ज़्यादा चाहिए, हैवी वाटर रिक्वायरमेंट इसकी रहती है। तो मान लीजिए ये आपकी नदी है, इसीलिए कहते हैं नदी के आसपास का जो ये इलाका रहेगा, जो ये इलाके रहेंगे, ये इलाके रहेंगे जनरली यही, अ, वाटरमेलन और जितने भी जायद की खेती करने वाले। तो आप लोग अगर आसपास देखे भी हों तो जितने भी इलाके नदी के पास होते हैं उन इलाकों में वाटरमेलन के बागाने लगा दी जाती हैं, ककड़ी वगैरह की बागाने लगा दी जाती हैं। इसके बाद आता है आपका जुलाई अगस्त से स्टार्ट होकर के, जुलाई अगस्त से स्टार्ट होकर के नवंबर दिसंबर तक, नवंबर दिसंबर तक, और ये होती है खरीफ की फसल, खरीफ की फसल। इसमें क्या रेनफॉल आपको अच्छा खासा मिलेगा, हैवी मिलेगा, लेकिन जब हार्वेस्ट का टाइम आएगा, जब ये कटने का टाइम आएगा, उस समय जो मौसम रहेगा वो रिलेटिवली कोल्ड और यहाँ पे रिलेटिवली वार्म या हॉट। तो ये जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है खरीफ वगैरह की, ठीक है, समझ में आया। अगर हम लोग देखें रबी की फसल, रबी की फसल, तो रबी की फसल, और इसके लिए मैं कहूँ, अच्छा रबी की फसल के लिए देखना है तो देखिए एक तो होता है वीट, ग्राम जो चना होती है, तो इस तरीके से ये आपकी रबी की फसल होती है। खरीफ की फसल, खरीफ में क्या होता है मेनली, मेनली होती है राइस, मेनली होती है राइस। इसके अलावा जितने भी तरीके की आप, अ, ऑयल सीड्स जानते हैं, ऑयल सीड्स जितने भी तरीके की ऑयल सीड, चाहे वो सोयाबीन हो, चाहे आपकी तु-, तुर हो, कुछ भी हो, तो ये सारी कुछ सारी खरीफ में होती है। रबी मैंने आप लोग को बताई दिया और जायद मैंने आप लोग को बताई दिया। अब आप लोग एक काम करिएगा, एक जरा टेबल बनाइए, ठीक है, सब लोग जरा एक टेबल बनाइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है। एक टेबल बनाइएगा, यहाँ पे लिखिएगा type of crop, type of crop, ठीक है। फिर उसके बाद बगल में इसका मतलब, मतलब मीनिंग, मीनिंग, और लास्ट में लिखिएगा major crop, major crops, major crops. यहाँ पे अगर बात करें हम लोग फूड ग्रेन की, ये फूड ग्रेन मतलब खाना पीना वाला, तो खाना पीने के लिए मैक्सिमम चीज़ें क्या होती हैं, मतलब क्या है, ह्यूमन के कंजम्पशन के लिए, ह्यूमन के कंजम्पशन के लिए मतलब खाने पीने के लिए। यहाँ पे मैक्सिमम कौन कौन सी होती हैं, राइस, वीट, पल्सेस, दालें, ठीक है, मेज, जितने भी आपके मोटे दाने वाली सीरियल्स एटसेट्रा। तो ये जो चीज़ होती है वो मेनली होती है फूड ग्रेन, फूड ग्रेन। अगला बात करते हैं कॉमर्शियल क्रॉप की। कॉमर्शियल क्रॉप, अब कॉमर्शियल क्रॉप में क्या होती है, मेनली वो सारे के सारे जो कि या तो सेल करेंगे रॉ फॉर्मेट में या फिर उसकी प्रोसेसिंग होगी, मतलब एज अ रॉ पार्टिकल आप लेंगे, रॉ की सेलिंग करेंगे या फिर इसकी फूड प्रोसेसिंग करके। फूड प्रोसेसिंग मतलब ये प्राइमरी प्रोडक्ट की तरीके से यूज नहीं होगा, इसमें कुछ ना कुछ आप अदर्स, अदर वैल्यू एडिशन कर रहे होंगे। जैसे शुगर केन, शुगर निकालेंगे वहाँ से, शुगर केन यहाँ से आप शुगर निकाल रहे होंगे। जूट, जूट से आप जूट की बालें वहीं निकाल करके काम करेंगे। टोबैको सब लोग जानते हैं, टोबैको। इसके बाद कॉटन। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये मेनली आती हैं कॉमर्शियल क्रॉप में, कॉमर्शियल क्रॉप में। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आती है आपकी प्लांटेशन क्रॉप।
प्लांटेशन क्रॉप। अब इस प्लांटेशन क्रॉप में क्या होता है कि आप मैक्सिमम जो चीज़ें कवर करते हैं वो एक तो कॉमर्शियल बेसिस पे ही करते हैं, कॉमर्शियल बेसिस पे ही करते हैं, और ये थोड़ी सी कॉस्टली आती है, थोड़ी सी कॉस्टली होती है, ठीक है, हर जगह भी नहीं होती है। अब जैसे क्या होती है इसमें एग्जाम्पल, टी हो गया, इसके बाद कॉफ़ी हो गया, इसके अलावा आपके कोकोनट हो गया, इसके अलावा आपका रबर हो गया, रबर। अच्छा, रबर को, रबर वगैरह कहाँ ज़्यादा मिलता है? केरल, है ना। अच्छा, इसके बाद आपके आती है हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर टेबल थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है, फिर भी कोई बात नहीं। हॉर्टिकल्चर का मतलब होता है fruit and vegetable, fruit and vegetable, जो भी आप छोटे छोटे कैश क्रॉप बोलते हैं ना जिसको, वो वाली जो चीज़ें हो जाएंगी फ्रूट एंड वेजिटेबल। अब फ्रूट एंड वेजिटेबल में जितने भी तरीके की आप फ्रूट वगैरह जानते हैं, वेजिटेबल जानते हैं, इसके अलावा जो आप फ्लावर वगैरह उतारते हैं, फ्लावर, ये सारे भी आ जाएंगे आपके हॉर्टिकल्चर में, ठीक है। तो ये टेबल जरा आप लोग ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से मैक्सिमम चीज़ें आपकी क्लियर हो जा रही होंगी, ठीक है। अच्छा, इसके बाद ज़रा हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसके बाद ज़रा हम लोग स्टार्ट करते हैं आगे फूड ग्रेन्स के बारे में, ठीक है। तो देखिए फूड ग्रेन में सबसे पहले फूड ग्रेन में देखते हैं क्या बात करते हैं हम लोग। फूड ग्रेन में हम लोग बात करते हैं सबसे पहले मान लीजिए वीट की, वीट, गेहूं, गेहूं नो डाउट किसकी फसल है? रबी की फसल है। ग्रीन रेवोल्यूशन वगैरह आप यहाँ लिखेंगे ही लिखेंगे, ठीक है। इसके लिए मैंने आप लोग को एक पीडीएफ दिया हुआ है, उस पीडीएफ को अभी देख लीजिएगा, अभी हम लोग खुद भी देखेंगे क्या चीज़ है पीडीएफ में। लेकिन जो मैक्सिमम, जो मेन रीजन है, अगर मैं बात करूं वीट उगाने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है? वाटर मैनेजमेंट, इरिगेशन या फिर वाटर मैनेजमेंट, वाटर मैनेजमेंट। अब देखिए जैसे मान लीजिए ये आपका है इंडिया, ठीक है, मान लीजिए इंडिया, मान लीजिए इंडिया है, तो आपका जो ये रीजन है, जो आपके पंजाब और ये रीजन हुआ, ईस्टर्न वेस्टर्न, ये जो इलाके होते हैं ये होते हैं मैक्सिमम वीट वाले इलाके, जहाँ पे वीट वगैरह बोया जाता है। इसके अलावा, इसके अलावा जो आपकी रीजन आती है वो हल्की फुल्की इधर इधर ये सब ले करके यही सारा पूरा रीजन जो है वो वीट का है, ये सारा जो इलाका है वो वीट का है, ठीक है। तो इसमें मैक्सिमम जो एरियाज आ जाते हैं वो क्या आ जाते हैं, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, ईस्टर्न राजस्थान, हरियाणा और पंजाब, पंजाब, ठीक है। तो मेन, मेन आपके यही, अ, रे-, रेंज, रीजन है वीट वगैरह। अगर हम लोग बात करें राइस की, राइस, अच्छा जरा एक बार फटाफट जो है पीडीएफ भी देख ही लेते हैं। तो देखिए, अ, पहले फटाफट मैं आपको वीट के बारे में ही बता देता हूँ। अब देखिए जैसे ये वीट है, मैक्सिमम चीज़ें आपकी देखिए यहाँ पे कवर्ड ही हैं कि देखिए किसकी फसल है, रबी की फसल है। टेम्परेचर जो चाहिए होता है आपको 10 से 15 डिग्री के अराउंड में चाहिए होता है। रेनफॉल वही एक मिनिमम शावरिंग टाइप का चाहिए होता है, क्यों? क्योंकि वही आपकी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस वाला फंडा। यहाँ पे जो सॉइल चाहिए loamy soil, saline soil, sandy soil जितनी भी होती हैं, एलुवियल वगैरह सब लिख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके की सॉइल। कंट्री जो है वही ग्रीन रिवोल्यूशन के टाइम पे आपकी बहुत बढ़िया इसका सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखने को मिला था और वो देखिए यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। ये ग्राफ आप लोग जरा ध्यान रखिएगा कि इस तरीके से 1950-51 में हम लोग पहले जो है इंपोर्ट पे निर्भर किया करते थे, फिर उसके बाद ग्रीन रिवोल्यूशन टाइप की बहुत बड़ी सी चीज़ हुई जो हमें फूड सफिशियंट कर लिया। यहाँ पे हमें फूड सफिशियंट बना दिया कि हम अपना खाना खुद से बना सकते हैं, खुद से बन ले सकते हैं, फूड सफिशियंट कर लिया। अब वही ये बता रहा है यहाँ पे जो मेजर बेनिफिशियरी था ग्रीन रिवोल्यूशन का वो था आपका गेहूँ, वीट, जो कि फिफ्टी सिक्सटीज़ में आया था। और गवर्नमेंट ने भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया है through some support mechanism and better market infrastructure, better market infrastructure इस चीज़ के थ्रू जो होता है गवर्नमेंट ने भी काफ़ी ज़्यादा वीट को लेकर के फोकस किया है, वीट को लेके फोकस किया है। अच्छा आगे इसके बढ़े जाते हैं, लीडिंग प्रोड्यूसर देखिए वही है उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा, क्योंकि बहुत ज़्यादा, अ, एरिया बहुत ज़्यादा है, पंजाब और मध्य प्रदेश, लेकिन प्रोडक्टिविटी सबसे ज़्यादा पंजाब, क्यों? कम एरिया में पर हेक्टेयर यील्ड है ये, per hectare yield, per hectare yield, तो यहाँ पे ये ज़्यादा हो जाता है। अब ये एरिया ही बड़े हैं तो इस वजह से यहाँ पे ज़्यादा है। ये आपको डेटा याद रखना है तो याद कर सकते हैं कि एक एवरेज जो है वो 3145, जबकि पंजाब में 5000 प्लस है। अगला जो है, अगला जो है वो राइस है, राइस। अब राइस में देखिए maximum area of cultivation kharif crop है, पता ही है आपको। इसमें अच्छी खासी बारिश की ज़रूरत होती है, रेनफॉल की ज़रूरत पड़ती है अच्छी खासी, ठीक है, रेनफॉल की अच्छी खासी ज़रूरत पड़ती है। स्टेपल फूड है, कुछ लोग होते हैं जिनको चावल बिना ज़िंदगी नहीं बनती है उनकी। इसके अलावा आपके marginal increase in rice cultivation, ये मार्जिनल इंक्रीज क्यों हुआ है? क्योंकि गवर्नमेंट एमएसपी काफ़ी तगड़ा दे रही है। तो गौर, स-, लोग यही देखते हैं कि यार एमएसपी तो बहुत बढ़िया मिल रहा है, चलो ठीक है, सबसे बढ़िया वही बोते हैं। जो टेम्परेचर चाहिए होता है वो आपको करीब करीब हॉट टेम्परेचर चाहिए होता है, 24 degree hot temperature. Annual rainfall 150 centimetre ज़्यादा चाहिए होता है।
अच्छा, ये फैक्ट याद रखिएगा आप लोग, इजिप्ट जो है वो वर्ल्ड्स हाईएस्ट राइस प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है, जाना जाता है। ये आपके, अ, टोटल राइस प्रोडक्शन है आपके वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। प्रोडक्टिविटी लेकिन अगेन, अगेन पंजाब में पर हेक्टेयर जो भी आपकी यील्ड है, तो ये है। और देखिए राइस जो होता है वो बता रहा है ग्रीन रिवोल्यूशन में जब हुआ था उसमें आपकी राइस और वीट यही दो थे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बेनिफिशियरी बने थे, और ये वही बता रहा है कि कंटिन्यूअसली हम लोग उसमें इंक्रीज किए जा रहे हैं। अगर हम लोग राइस का एरिया देखें, अगर हम लोग राइस का एरिया देखें तो 150 सेंटीमीटर या उससे ज़्यादा बारिश कहाँ कहाँ हो रही होगी, ये इलाके आपके, ये इलाके आपके, ये इलाके आपके, अपना ये पूरा भारत वाला रीजन। तो एक तरीके से ये जो हमारा पूरा रीजन है, मतलब असम प्लेन को लेते हुए ये जो पूरा रीजन मैं बना रहा हूँ, क्या ये पूरा का पूरा वही बन जाएगा? बीच में आप एक छोटा नागपुर का पठार छोड़ दीजिए और ये पूरा रीजन तब वही बन जाएगा एक तरीके से राइस की कल्टीवेशन के लिए सबसे अच्छा इलाका है ना। तो ये बन जाएगा आपका राइस की कल्टीवेशन के लिए सबसे बेहतरीन। ये हो गई छोटा नागपुर का पठार, ये मैंने छोड़ा है बीच रास्ते में, छोटा नागपुर का पठार ये मैंने छोड़ा है, बाकी राइस की कल्टीवेशन। और ये ऊपर वाला क्या है, वीट का कल्टीवेशन, वीट का कल्टीवेशन। तो ये समझ में आया। आगे जरा देखते हैं, आगे देखिए इसके बाद आते हैं कोर्स सीरियल। कोर्स मतलब जो मोटे दाने की अनाजें होती हैं। हमारे इंडिया में जैसे क्या होता था ना पहले कि जो मोटे अनाज की, अ, अनाज होते थे वो जनरली मानते थे जो पुअर लोग होते हैं वो खाते हैं, और इसी वजह से शुरुआत में इसका कोई इम्पोर्टेंस नहीं था, इम्पोर्टेंस नहीं था, पुअर मैन्स क्रॉप बोलते थे इसको। लेकिन फिर हम लोगों ने बाद में देखा जैसे कि आपकी ये है, क्या बोलते हैं इसको, अ, दलिया टाइप की चीज़ें होती हैं या ओट्स होता है, तो ये जो ब्रेकफास्ट में लिया जाता है, ये सब आखिर में होता क्या है, कोर्स सीरियल ही तो होते हैं, ओट्स वगैरह कोर्स सीरियल ही तो होते हैं। इसका एक्चुअली हेल्थ पे बहुत अच्छा प्रभाव है और इसी वजह से फिर with the time medicinal perspective के कारण इन सारे क्रॉप की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ गई। तो देखिए यही चीज़ है कि कंटिन्यूअसली ज्वार देखिए घटता जा रहा है, बाजरा देखिए घटता जा रहा है, अच्छा मेज़ देखिए बढ़ रहा है, मेज़ देखिए बढ़ रहा है। इसके पीछे रीज़न क्या है, मेज़ मक्का कौन खाता है, जानवर, जानवर को खिलाया जाता है और इसी वजह से ये बढ़ते जा रहा है। और अगर मैं बात करूँ कोर्स सीरियल की, तो कोर्स सीरियल जनरली वहाँ उगाए जाते हैं जहाँ रेनफॉल रिलेटिवली डेफिशिएंट होता है, या फिर जहाँ पर आपकी इरिगेशन सिंचाई की व्यवस्था जो होती है, सिंचाई की व्यवस्था, सिंचाई की व्यवस्था वो ठीक नहीं रहता। हाँ, तो हम लोग बात कर रहे थे ये एक कोर्स सीरियल के बारे में, लास्ट क्लास में ये कट गया था। तो ठीक है, हम लोगों ने बात किया हुआ था कि ज्वार बाजरा रागी कैसे वो पुअर लोगों का एक फूड बना हुआ है, पुअर लोगों का, लेकिन आगे जाकर के ओट्स वगैरह के कारण से मेडिसिनल पर्सपेक्टिव की वजह से ये काफ़ी ज़्यादा फेम में आ गया, आगे यूज़ में आने लगा, बाकी लोग भी इसको खाना शुरू कर दिए। तो इसमें देखा था हम लोगों ने कि जो रेनफॉल होनी चाहिए इसमें डिफिशियंट एरिया, जहाँ पर रेनफॉल रिलेटिवली बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ड्राई फार्मिंग एरियाज़ में जहाँ पे पानी की व्यवस्था भी सही नहीं है, ड्राई फार्मिंग एरियाज में वहाँ पर इसकी खेती की जाती है। फिर यहाँ पे हम लोगों ने ये देखा हुआ था किस तरीके से पैटर्न क्या है, कौन सा बढ़ घटता है घटता है, ये बढ़ता हुआ टर्म है तो क्या होता है, ये चीज़ हम लोगों ने देखा हुआ था। तो डिक्लाइन टर्म क्योंकि ये इसलिए है क्योंकि देखा था हम लोगों ने कि किस तरीके से यहाँ पे लाइव स्टॉक के लिए, पशुओं के लिए ज़रूरी होती है। देखिए यहाँ रीज़न भी दिया हुआ है कि low status value attached with coarse cereal, क्योंकि इसका एमएसपी वगैरह बहुत कम होता है। एमएसपी जनरली हम लोग वीट और राइस के लिए ही दे लेते हैं। एमएसपी एमएसपी के लिए आपको ध्यान रखना है हमेशा अशोक दलवई कमेटी, अशोक दलवई कमेटी, अशोक दलवई कमेटी, ये ध्यान रखिएगा, बहुत ही ज़रूरी है। Coarse cereal has been victim of irrigation bias, सही बात है, जहाँ पर भी इरिगेशन कोशिश क्या की जाती है कि कहीं पर भी हम हमेशा शुगर केन उगा लें, राइस उगा लें, वीट उगा लें, और उसके लिए जहाँ पानी नहीं रहेगा वहाँ पे पानी की व्यवस्था करा दिया जाएगा। कोई भी ये नहीं चाहता है कि कोर्स सीरियल उगाएं, वो सब लोग यही चाहते हैं कि इस तरीके की चीज़ें करा ली जाएँ। गवर्नमेंट भी ज़्यादा फेवर्ड नहीं रहती है। तो ये सारे रीज़न है जिसकी वजह से कोर्स सीरियल हमेशा मात खाया हुआ है। अच्छा, इसके लिए आप ये ध्यान रख लीजिएगा कि जो आपका मेज़ है, जो कॉर्न है, मतलब जो मक्का है, वो ज़्यादा उगता है इन सारे इलाकों में। आंध्र प्रदेश हो गया, कर्नाटक हो गया, महाराष्ट्र हो गया। जो मैक्सिमम यील्ड होती है वो तमिलनाडु में। देखिए अगेन, क्या ये सारे के सारे ड्राई फार्मिंग एरियाज हैं? ड्राई फार्मिंग एरियाज बिल्कुल, तमिलनाडु में भी और कर्नाटक में भी, महाराष्ट्र, ये सारे वही हैं। और ओवरऑल की बात करें तो भी ये वही आपके वाटर डेफिशिएंट रीजन में ही आता है, वाटर डेफिसिट रीजन में, वाटर डेफिसिट रीजन में ये सारे आ रहे हैं। अगर हम लोग पल्स की बात करें, पल्स में हम लोगों ने देखा है तुर के बारे में और ग्राम के बारे में। तो इस तरीके से देखिए कंटिन्यूसली ये भी बढ़ रहा है, ये मतलब ऊपर नीचे होता ही रहता है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं। पल्स वगैरह में हम लोगों ने देखा था कि पल्स की जो एमएसपी होती है वो बढ़ाई तो गई है, बट रिलेटिवली कम होती है आपकी राबी की क्रॉप, इन द सेंस की वीट और वीट और आपकी राइस से, इन दोनों से ही कम होती है। इसी वजह से पल्स को उगाने के लिए ज़्यादा लोगों के पास मोटिवेशन नहीं रहता है।
अब इसमें देखिए वही सब लिखा हुआ है, ये पढ़ लीजिएगा आप लोग कि पोस्ट ग्रीन रिवोल्यूशन के बाद से ज़्यादा इंक्रीज इन एरिया पल्सेज में जो दालें हैं उसमें नहीं दिखी, क्योंकि मैक्सिमम एरिया आपकी राइस और वीट में ही चला जाता था, तो इस वजह से इसकी जो प्रोडक्टिविटी थी वो भी कंटिन्यूसली गिरते जा रही थी। अब क्या होता है, या आपकी मान लीजिए पुअर मैन का खाना है, इसमें आपकी रोटी रहेगी, चावल रहेगा और मतलब थोड़े मोड़े जो भी वेजिटेबल रहेंगे वो रहेंगे, दाल नहीं रहेगा, दाल नहीं रहेगा, दाल की अवेलेबिलिटी नहीं रहती है, मतलब प्रोटीन की अवेलेबिलिटी नहीं रहती है। अब इस प्रोटीन की अवेलेबिलिटी को कराने के लिए सरकार को दाल ले आना बहुत ज़रूरी हो गया था। तो इस वजह से आ, मतलब कंट्री में गवर्नमेंट ने भी कई सारे स्टेप्स लिए हुए हैं। मैं गवर्नमेंट स्कीम की एक नई वीडियो आप लोग को दे दूंगा, आ, तो वहाँ पर आप जो है इस चीज़ को आ, कर सकते हैं बहुत ईजिली, ठीक है। Even the government attempt through policy intervention keep in control, जो पल्स प्राइस है उसको कंट्रोल में रखना, जैसे होता है ना अरहर की दाल वगैरह सौ रुपये किलो इस तरीके से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मिडिल मैन का बहुत ज़्यादा प्रकोप रहता है इस पर, मिडिल मैन का प्रकोप रहता है। स्टोरेज वेस्ट फैसिलिटी आपकी सही नहीं है। तो ये सारे जितने भी आपके फैक्टर्स थे ये हम लोगों ने देख ही रखा था क्लास में, तो इस चीज़ को आप लोग कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। और ये इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से, लास्ट ईयर के इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से है, इसको अभी इकोनॉमिक सर्वे आएगा तो मैं मॉडिफाई करा दूंगा। फ़िलहाल आप लोग ध्यान रखिएगा, यही जो है आपका फ़िलहाल के लिए यही आपकी डेटा होने वाली है, ठीक है। तो इस चीज़ को ज़रा ध्यान में रखिएगा। कई सारे state pcs में डायरेक्टली पूछ दिया जाता है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो वैसे नहीं है। ऑयल सीड के लिए देखिए वही मस्टर्ड, ग्राउंड नट, ये सारे जो हैं जहाँ जहाँ से आप तेल निकाल सकते हैं, तिलहन की फसलें होती हैं, वो ये इंपॉर्टेंट फसलें होती हैं, ठीक है। ऑयल सीड मिशन, जैसे कि ऑयल सीड के लिए हम लोगों ने बहुत सारे एक आइसोपॉम करके भी स्कीम चला रखी है। ये स्कीम के लिए मैं एक गवर्नमेंट स्कीम के लिए एक वीडियो आप लोग को दे दूंगा बना करके, अभी वो देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। और देखिए तीन तरह के मिशन इसमें बनाए गए हैं, N O D P national oil lead development project, T M O technological mission, ये सब एक्चुअली पुराने मिशन हैं। अभी आज की डेट में जो इंपॉर्टेंट मिशन है वो आइसोपॉम का है और अदर मिशंस हैं, ये हमें हम लोग देखेंगे क्या है। बाकी इस चीज़ के बारे में आप लोग जानते रहिएगा, अगर याद है तो ठीक है, अदरवाइज नई स्कीम को लिखना ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, नंबर ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। तो ये सब जो है आ, मतलब इलाके हैं, देखिए सारे के सारे ड्राई एरियाज़ ही हैं, सारे के सारे देखिए ड्राई एरियाज़ ही आ रहे हैं हर जगह पे, क्योंकि तिलहन की फसलें ये होती एक्चुअली क्या है, जैसे मान लीजिए आपका इंडिया है, ये मान लीजिए आपका इंडिया है, ठीक है, ये आपका इंडिया है। अब यहाँ पे क्या होता है, ये इलाके तो आपके घेर लिए गए चावल के द्वारा, मतलब ये छोटा नागपुर का पट्टा छोड़ दिया जाए तो बाकी जितने भी एरियाज़ हैं वो घेर लिए गए। ये पूरा यहाँ तक का एरिया ये घेर लिया गया पूरा चावल के द्वारा, ये पूरा घेर लिया गया चावल के द्वारा। बचा हुआ जो ये इलाका है आपका, कलर चेंज कर लेता हूँ। बचा वाला जो इलाका है ये वाला, ये आपकी गेहूं ने घेर लिया, ये आपकी वीट ने घेर लिया, ये आपकी राइस ने घेर लिया। तो ये बचा हुआ जो जे वाला इलाका है, जो ड्राई लैंड है, जो ड्राई लैंड है, ये ड्राई लैंड ही एक्चुअली, ये वाला जो ड्राई लैंड इलाका है, ये इलाका, यही इलाका एक्चुअली आ जाता है आपके दाल वाला, दलहन, दलहन या तिलहन, मतलब जो आपकी पल्सेज हैं, दलहन एंड ऑयल सीड, ये दोनों के दोनों यहीं पर आ जाती हैं, दलहन और तिलहन वाले इलाके। तो जितने भी आपके सूखा रीजन है, ये सारे जो सूखा रीजन है, ये सारे सूखा रीजन आपके इसीलिए ज़्यादा फेमस है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा जो खेती होनी है वो खेती जो है आपकी मैक्सिमम ड्राई एरियाज़ में हो जाती हैं। अच्छा, एक और जो है आपका कॉटन कल्टीवेशन। कॉटन के लिए मान लीजिए मैं थोड़ा सा कलर अलग ले लेता हूँ, ब्लू ले लेते हैं, ब्लू ले लेते हैं। तो ये जो इलाका बनता है ब्लैक सॉइल वाला, ये जो ब्लैक सॉइल वाला इलाका बनता है, ये हो जाती है कॉटन और टोबैको, कॉटन और tobacco, cotton and tobacco, cotton and tobacco, समझ में आया? ठीक है। तो ये आपके, ये हमारे टोटल Cropping Pattern थे। इस चीज़ को ज़रा आप लोग देख लीजिएगा, इसमें ज़्यादा कुछ खास देखिए बचा है नहीं और ज़्यादा कुछ खास था भी नहीं। तो ये चीज़ थी हमारी, पलट दे रहा हूँ मैं, पीडीएफ मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर ही दिया है। ये आप ज़रा ध्यान रखिएगा कि कॉटन हो गया, चाहे जूट हो गया, चाहे टी हो गई, कॉफ़ी हो गई। अच्छा, टी और कॉफ़ी में क्या डिफरेंस है? टी और कॉफ़ी में टी को चाहिए होता है hot and humid climate, hot and humid. ये जो चाहिए इसको वार्म चाहिए, वार्म एंड मतलब कोल्ड टाइप्स चाहिए, कोल्ड टाइप्स। और यहाँ पे कंटिन्यूअसली रेनफॉल, हैवी रेनफॉल नहीं, यहाँ पे हैवी रेनफॉल। रबर, शुगर, तो ये आपके कॉफ़ी इसीलिए होती है पेनिनसुलर इंडिया में, नीचे पेनिनसुलर पार्ट में, पेनिनसुलर। लेकिन ये जो टी होती है हैवी रेनफॉल चाहिए और इस वजह से इसको नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आपकी पाई जाती है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। जो रबर भी चाहिए सेम जो आपकी कॉफ़ी वाली कंडीशन होती है सेम रबर की होती है। रबर के लिए मैक्सिमम आपका केरल रीजन जाना जाता है, केरल रीजन जाना जाता है। अभी आपके पीसीएस में क्वेश्चन भी आया हुआ था ये। तो कॉटन के लिए देखिए वही जो ब्लैक सॉइल वाला रीजन है वो सारे रीजन आ गए। जूट के लिए जूट मैक्सिमम जो है, जूट जैसे पाकिस्तान, जब वेस्ट बंगाल के साथ जो आपका बांग्लादेश वाला रीजन है जब इंडिया से कट करके अलग हुआ था तो हमने बोला था कि हमारा एक अंग कट करके अलग हो गया है, क्योंकि जूट प्रोडक्शन मैक्सिमम होती है बांग्लादेश में, ठीक है। लेकिन अभी भी जो भी रीजन आसपास के देखिए, ये आपका ये आपका बांग्लादेश है। तो बांग्लादेश का जो इफेक्ट रहेगा वो नो डाउट इसी एरियाज में रहेगा। ये हो गया वेस्ट बंगाल, ये हल्का सा इलाका आ जा रहा है ईस्टर्न बिहार का, और ये आपके आ जा रहे हैं असम के रीजन। तो इसी वजह से ये तीन रीजन में आपकी, अ, मैक्सिमम प्रोडक्शन हो जाती है जूट की। टी, टी के लिए मैंने बताया ही आप लोग को कि जो इलाका होगा वो नॉर्थ ईस्ट का होगा, मैक्सिमम नॉर्थ ईस्ट का रहेगा। इसके बाद अगर हम लोग बात करें शुगर केन की, तो शुगर केन मैक्सिमम होती है उत्तर प्रदेश में, लेकिन, लेकिन जो महाराष्ट्र और कर्नाटक है यहाँ पर भी पॉसिबल हो पाई है because of अच्छी खासी सिंचाई व्यवस्था, पानी की व्यवस्था अच्छी हो जाती है, इस वजह से ही कर लिया जाता है। जूट और आंध्र प्रदेश ये इसलिए क्योंकि यहाँ पे ब्लैक सॉइल पाई जाती है, ब्लैक सॉइल, तो इस वजह से ये पाई जाती है यहाँ पे, ठीक है। अब ज़रा ये ओवरव्यू वाला है, यहाँ पर देखिए कुछ खास है नहीं, आप लोग देख लीजिएगा, अ, कुछ खास है नहीं, आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ नहीं दिया हुआ है। बाकी, अ, शुरुआत में एक फैक्टर वगैरह है, जैसे ये सब तो मैंने कवर कर ही दिया आप लोग का, कौन सी क्रॉप होती है, कैसे उगती है, ये सब। अच्छा, Cropping Pattern जो होता है वो किसके द्वारा गवर्न होता है? अगर हम लोग बात करें Cropping Pattern की, Cropping Pattern की, तो Cropping Pattern अब सबसे पहले एक तो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाएगी आपकी ज्योग्राफिकल फैक्टर। ज्योग्राफिकल फैक्टर, इस ज्योग्राफिकल फैक्टर के कारण से ही उत्तर प्रदेश में राइस और वीट ये सब बहुत ज़्यादा होती हैं, टोबैको वगैरह ज़्यादा हो जाती है ब्लैक सॉइल में, शुगर केन, कॉटन। फिर उसके बाद अगर बात करते हैं चाय, कॉफ़ी, ये सब, ये सब मैक्सिमम जितनी क्रॉप हैं वो सारी की सारी ज्योग्राफिकल फैक्टर पे ही डिपेंड करती हैं। लेकिन आपकी वहाँ सारी प्लेसेस जो शुगर केन हो गया या फिर पल्स हो गया या फिर मान लीजिए ते-, ऑयल सीड हो गई, तेल हो गया, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं वो डिपेंड करती हैं किस पे? इकोनॉमिकल कंडीशन पे। इकोनॉमिकल कंडीशन कि भाई हाँ ठीक है, मुझे ऑयल नहीं उगाना है, मेरे पास पैसा पड़ा हुआ है, मैं गेहूं उगाऊंगा, तो ये हो जाती है। तीसरा इंपॉर्टेंट टास्क आता है एग्रीकल्चरल इनपुट का। एग्रीकल्चरल इनपुट का, अब एग्रीकल्चरल इनपुट का मतलब ये, मान लीजिए कि अगर मैं कोई फसल लगा रहा हूँ, बार-बार उसके कारण से, आ, वो डिजास्टर के कारण से ख़राब हो जा रहा है, तो अब मैं क्या करूँगा, वो फसल नहीं लगाऊंगा। क्यों? क्योंकि उसकी वजह से मुझे इंश्योरेंस नहीं मिल पा रहा है, या फिर उसके कारण से मेरी फर्टिलिटी ख़राब हो जा रही है, ट्रांसपोर्ट पोजीशन अच्छा नहीं है, तो इस वजह से जो भी मार्केट अपॉर्चुनिटी अच्छी नहीं है, तो ये जितने तरीके की चीज़ें होती हैं उसके कारण से जो प्रॉब्लम आती है वो एग्रीकल्चरल इनपुट कहा जाता है। इसके अलावा हिस्टोरिकल फैक्टर्स भी होते हैं। हिस्टोरिकल फैक्टर्स जैसे आपकी रबर में हो गई, टी कल्टीवेशन हो गया, कॉफ़ी प्रोडक्शन हो गया, और लास्ट में आता है आपका सोशल फैक्टर। सोशल फैक्टर जहाँ पे आपकी सोशल फैक्टर जो आपकी कस्टम हो गई, ट्राइबल ट्रेडिशन हो गया, ये सब डिसाइड कर रहे होते हैं कि आपको किस तरीके की फार्मिंग करनी है। तो ये बचा हुआ पोर्शन था आपके Cropping Pattern का। Cropping Pattern आपकी पूरी की पूरी ख़त्म हो गई है।
So based on these discussions you can practice these questions. These are past year questions. इसमें से एक क्वेश्चन आप देख सकते हैं, this is, uh, analyse critically whether the existing cropping pattern in different parts of India would need any change for better agricultural performance in future. Second question, describe the problems of production and distribution of food crops in India from the regional point of view. इसके अलावा एक और क्वेश्चन आप देख सकते हैं, define the factors which are impacting cropping pattern. इन सारे क्वेश्चन को आप लोग 300 वर्ड्स में लिखिएगा और आप सेंड कर सकते हैं recognition I S at gmail dot com पे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी हुई है, यहाँ पर जा करके अपने आंसर्स को लिख करके 300 वर्ड्स में you can send it for feedback. इसके अलावा अगर आपको कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी या फिर कोई डाउट होता है तो obviously you can reach us by using these media sources. इसके अलावा it will be preferred if you write email on, uh, recognition I S at gmail dot com and, uh, ask your queries. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.